आप अपने iPhone से MacBook पे या किसी दूसरे डिवाइस के अंदर एक साथ सभी फोटोज़ को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली iPhone के अंदर प्रेजेंटली ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है जिसकी हेल्प से आप एक साथ सभी फोटोज़ को सिलेक्ट करके उसमें ट्रांसफ़र कर पाएँ। तो क्या फिर ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे? हम ज़रूर ट्रांसफ़र करेंगे और एक साथ सभी फोटोज़ को ट्रांसफ़र करेंगे iPhone से, बट ये चीज़ ध्यान रहे कि एक भी स्टेप आपको मिस नहीं करना है, अदरवाइज प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से हम ये ट्रांसफ़र कर पाएंगे। iPhone से फोटो को ट्रांसफ़र करने के लिए जब आप फोटोज़ ऐप ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको सिंगल ट्रांसफ़र का ऑप्शन ही मिलता है, सिलेक्ट का ऑप्शन। इसको सिलेक्ट करते हैं तो आप एक एक करके या इस तरीके से स्क्रॉल करके ही फोटोज़ को सिलेक्ट कर पाएंगे, बट हमें तो एक साथ सारे फोटोज़ को ट्रांसफ़र करना है, तो उसके लिए यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं मिलता। तो फिर कैसे होगा? तो उसके लिए मैं यहाँ पे यूज़ करूंगा मेरे MacBook एयर को और यहाँ से सभी फोटोज़ को ट्रांसफ़र करेंगे। और फोन से फोटोज़ को सिर्फ MacBook एयर के अंदर ही नहीं, मैं यहाँ पे पेन ड्राइव के अंदर भी डायरेक्ट ट्रांसफ़र करूंगा। किसी भी एक्सटर्नल स्टोरेज के अंदर भी चाहें तो एक साथ फोटोज़ को ट्रांसफ़र करें। उसके लिए हम iPhone को कनेक्ट करेंगे with the help of this lightning cable जो भी इसके साथ आती है। तो क्योंकि ये iPhone 13 है तो मैं यहाँ पे लाइटनिंग केबल का यूज़ करूँगा। अगर आपके पास iPhone 15 या कोई भी है तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। और इसको हम केबल को कनेक्ट कर देंगे। अब यहाँ पे जैसे ही कनेक्ट करते हैं तो देखिए यहाँ पे चार्जिंग का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पे ऑप्शन पूछता है कि अलाउ एक्सेसरीज टू कनेक्ट, तो इसको अलाउ कर दें, यस। और यहाँ पे पूछेगा कि do you trust this device, तो यहाँ पे कर दें ट्रस्ट। अब देखिए, और यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा आपका पासवर्ड, पासवर्ड यहाँ पे एंटर करते हैं। अब आपको मोबाइल के अंदर पहले से एक सेटिंग आपने कर लेनी है, फोटोज इसके अंदर जाए और देखिए सबसे नीचे ऑप्शन यहाँ पे मिला हुआ है आपको ऑटोमेटिक। तो ऑटोमेटिक ना करें, इसको कीप ओरिजिनल्स के ऊपर सेलेक्ट करें। तो ये क्या करेगा, जो आपके ओरिजिनल फोटोज हैं वो ट्रांसफर कर देगा। अदरवाइज प्रॉब्लम हो सकती है, कुछ फोटोज आएंगे कुछ रह जाएंगे। तो ट्रांसफर करने के लिए ये ऑप्शन देखिए transfer to mac और पीसी, तो ऑटोमेटिक की बजाय कीप ओरिजिनल्स के ऊपर जरूर क्लिक कर लें। अब इस फ़ोन के साथ आपको कुछ नहीं करना है, इसको साइड में रख देना है। और अब हम करते हैं यहाँ पे MacBook के अंदर ट्रांसफ़र। यहाँ पे आपको सर्च करना है ImageCapture, तो पहला ही ऑप्शन यहाँ पे आया है ImageCapture का। और देखिए यहाँ पे इसने डिटेक्ट कर लिया है कि जो मेरा फ़ोन है iPhone है, उस यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लेंगे। और ये अनलॉक करना पड़ेगा आपको, क्योंकि देखिए यहाँ पे फ़ोन लॉक है, तो इसको अनलॉक कर लें इस तरीके से। और अनलॉक करते ही आप देखेंगे कि जितने भी फ़ोटोज़ हैं मेरे iPhone के अंदर वो सारे फ़ोटोज़ यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। चलो फ़ोटोज़ यहाँ पे दिखाई दे गए। अब इनको डाउनलोड करना है, तो ये यहाँ पे ऑप्शन है इंपोर्ट टू। ये कहाँ पे इंपोर्ट करेगा, तो डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। इनमें से किसी भी फोल्डर के अंदर आप चाहें तो ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या अदर के ऊपर जाएं तो अदर के ऊपर भी आप ट्रांसफ़र कर पाएंगे।
और यहाँ से ऑप्शन होता है डाउनलोड का। जैसे मैं मान लिया एक फ़ोटो चाहता हूँ कि ये इसको डाउनलोड करना है तो डाउनलोड एक फ़ोटो, अगर मुझे सिर्फ एक फ़ोटो डाउनलोड करना है, सिर्फ मुझे एक ही फ़ोटो डाउनलोड करना है तो उसको सेलेक्ट करना है डाउनलोड के ऊपर। और मैं चाहता हूं कि मेरे 15-20 जितने भी फ़ोटोज़ मान लिया यहाँ तक हैं, तो मैं शिफ्ट की को दबाऊंगा, शिफ्ट की को दबा के यहाँ तक क्लिक करेंगे तो ये सिलेक्टेड फ़ोटोज़ हो गए कुछ, इनको डाउनलोड करेगा। वो चाहे वीडियोज़ हों, फ़ोटोज़ हों, कोई भी फाइल है, ये सभी को डाउनलोड करेगा। बट हम यहाँ पे ट्रांसफ़र करेंगे, मैं यहाँ पे, बट यहाँ पे मैं अपनी MacBook एयर के अंदर नहीं, मैं ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ अपने इस पेन ड्राइव के अंदर। तो उसके लिए मुझे क्या करना है, इस पेन ड्राइव को कनेक्ट कर देना है MacBook के साथ। इसको भी अलाउ कर दें एंड यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर देता हूँ, फोल्डर क्रिएट करते हैं फाइंडर के अंदर जाके, या आप चाहे डायरेक्ट चाहें तो ये मेरा पेन ड्राइव है, इसके अंदर मैं क्रिएट कर देता हूँ न्यू फोल्डर, और न्यू फोल्डर का मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ iPhone फ़ोटोज़। अब ये फोल्डर यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब दोबारा से हम ओपन करते हैं। अब देखिए मैं ट्रांसफ़र करूंगा यहाँ पे अपने पेन ड्राइव के अंदर, और पेन ड्राइव के अंदर ट्रांसफ़र करने के लिए मुझे जाना है अदर्स के ऊपर, और अदर्स के ऊपर जाके मैं अपना पेन ड्राइव सेलेक्ट कर लिया, और यहाँ से iPhone फ़ोटोज़ जो हमने पहले बनाया था फोल्डर, चूज़ के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऑप्शन आता है डाउनलोड या डाउनलोड ऑल, तो मैं डाउनलोड ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ। और देखिए ये ट्रांसफ़र करना शुरू कर देगा जितने भी फ़ोटोज़ हैं उनको, और ट्रांसफ़र जो होगा वो बहुत ही फास्ट होगा depending upon the speed of your mobile and pen drive जितनी स्पीड से लेगा। आप इनको चाहें तो MacBook के अंदर भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे एक सौ बीस जी बी के आसपास का डाटा है, तो उसको ट्रांसफ़र करने में, क्योंकि ये मूवी फाइल है, उसको ट्रांसफ़र करने में थोड़ा सा ये टाइम लेगा। और जो भी ट्रांसफ़र होते चलेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ग्रीन लाइन आती जा रही है, तो इस तरीके से ये चलेगा। और देखिए कितना फास्ट ट्रांसफ़र ये कर रहा है। तो ये तरीका है, इस तरीके से आप अपने iPhone से अपनी MacBook के अंदर चाहें तो, या आप पेन ड्राइव के अंदर फ़ोटोज़ को ईजिली ट्रांसफ़र कर पाएंगे। और उसके बाद आप चाहें तो अपने मोबाइल फ़ोन से उन सभी फ़ोटोज़ को डिलीट भी कर सकते हैं। देखते हैं एक बार पेन ड्राइव के अंदर कि फ़ोटोज़ आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। यस, और पेन ड्राइव में सेलेक्ट कर लेता हूँ iPhone फ़ोटोज़। तो देखिए इस पेन ड्राइव के अंदर वो सभी फ़ोटोज़ आ चुके हैं, धीरे धीरे करके ट्रांसफ़र हो रहे हैं। एंड आप देख सकते हैं कितना फास्ट है। मैं स्क्रॉल करता हूं, उससे पहले नई फाइल्स यहाँ पे आ जाती हैं। It's very fast.